प्रेस्टी बेल आइकन निवर मिसन अपडेट फ्रॉम स्टूडेंट खाबरी हेलो एब्रीविन और वेलकम बाक टू स्टूडेंट खाबरी जहां हम आपको प्रिफर्ट कॉलेजिस और उनिवर्सिटीज के इन्फरमीशन प्रवाइड करते हैं जिससे आप अपना करियर का best option चूज़ कर सकते हैं और ये decide कर सकते हैं कि आपको कौन से college में admission लेना है और आप कौन से course लेंगे और उस college की मैं आपको सारी information इस वीडियो में provide करूंगी कि वो college कैसा है, वहां का admission procedure क्या है, वहां की facilities क्या क्या है तो आज मैं आपको बताऊंगी शाषिप college of technology के बारे में तो उसके पहले अगर आपने हमारा channel subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर दीजे and don't forget to press the bell icon तो आज हम बात करेंगे शाषिप college of technology की जो की भोपाल में located है यह करीब भोपाल जैपूर रोड है, वहां के आसपास कहीं है 6 किलोमीटर दूर है यह भोपाल एरपोर्ट से तो इस तो मेंली भोपाल में located है और यह एक private institution है और यह 2009 में established हुआ था मतलब कि अभी 10 साली हुए इसके establishment को अभी नया नया college खुला हुआ है जो की RGPV से affiliated है और approved किया गया है AICTE से अब हम बात करते हैं कि इस college में कौन-कौन से courses offer किये जाते हैं कौन-कौन से courses available हैं जो आप कर सकते हैं यहाँ पर BE, B.Tech किया जाता है अब मैं आपको बताते हैं इसमें कौन-कौन से branches यहाँ पर यह लोग available करवाते हैं Civil Engineering है, Computer Science and Engineering है Electronics and Communication है Mechanical Engineering और Aeronautical Engineering यहाँ पर यह सारी branches available है और हर branch में 60 seats available है इनके पास तो यह बात तो हुई कि यहाँ पर कौन सा course है और उसमें क्या-क्या branches आपके पास available है अब बात करते हैं कि admission procedure की तो यहाँ पर admission लेना बहुत easy है क्योंकि direct admission है आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ college जाना है और अपने साथ अपने कुछ documents लेके जाना है नॉर्मली 10-12 की mark sheet, TC, migration certificate यह सारे documents आपको लेकर जाने है बहाँ पर और direct admission हो जाएगा बट अगर आपको और भी कोई admission से related information लेनी है तो हमने whatsapp number दिया हुआ है उस पर आप हमारे counselor को call करके पूछ सकते हैं वो आपको बता देंगे बाकि यहाँ का admission procedure बहुत simple है सिर्फ आपको documents college लेके जाने है और फिर आपका admission directly हो जाएगा अब बात करते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन सी facilities available है क्या क्या facilities provide की जाती है तो library है, cafeteria है, hostel facility है, sports complex है, hospital है, medical facilities है, labs है तो यहाँ पर students को सारी facilities है, सारी चीज़े campus के अंदर ही provide की गई है student को बहार जाने की जरुरत नहीं है ऐसे सारी facilities यहाँ पर provide की गई है अब बात करते हैं क्या की events की और social life की की यहाँ होता क्या है तो यहाँ पर साल में एक बार annual function होता है हार department के तरफ से जहाँ पर student अपने talents showcase कर सकते हैं अपने according perform कर सकते हैं उन्हें क्या करना है, क्या नहीं वो सारी चीज़े एक उन्हें ground मिलता है जहाँ पर बता सकते हैं क्या क्या talents है तो साल में एक बार यहाँ पर annual function होता है जिसमें students participate करते हैं तो अब बात करते हैं placements की तो यहाँ पर placement लगभग बच्चों का 6 लाग पर अनम तक गया हुआ है तो placement यहाँ का average है और civil engineering की बात करें तो उसमें ज्यादा कुछ खास placements आज तक हुआ नहीं है इतना अच्छा placement आया नहीं है तो यह हम एक negative point में ले सकते हैं बाकिये जो भी companies आती हैं और airlines companies भी आई हुई है तो यह companies internship बच्चों को provide करते हैं तो यह एक positive point है कि यहाँ के बच्चों को internships के लिए अच्छी company मिलती है और यहाँ पर जो teachers है जो faculty है वो बहुत ज़ादा well experienced है बहुत अच्छी knowledge है उन लोगों के पास काफी well experienced और well knowledge professors है यहाँ पे तो यह हमारे पास एक positive point है यहाँ का अब बात करते हैं यहाँ की rating की तो यह rating यहीं के students के reviews के according है जो की out of 10 है तो accommodation में यह है 7.2 out of 10 academic में 8.1 out of 10 faculty में 8 out of 10 infrastructure 8 out of 10 placements 7.7 out of 10 और social life में 7.7 out of 10 तो यह तो बात की हमने शाशेब college of technology की तो मैंने इसमें आपको सारी information provide कर दी है तो अगर आपको कोई query है या आपको और कुछ आप हमसे बता सकते हैं आप हमें बता सकते हैं तो आप comment box में mention कर सकते हैं और हमने description में एक google form और whatsapp number भी दिया हुआ है तो आप उसमें भी हमें बता सकते हैं students अपने reviews दे सकते हैं जिससे आने वाले students को जिन्हें admission लेना है उन्हें help मिल जाए उन्हें पता चल जाए कि उन्हें admission लेना चाहिए या नहीं तो आप वो सब कर सकते हैं और बाकी मैं ऐसी और information आप तक पहुचाती रहूंगी तो अगर ये video आपको worth लगी हो तो please do like it, thank you and stay tuned